हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल हेल्थ टिप्स में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हल्दी के मिस्रण वाला दूद आपकी सेहत के लिए कितना फायदे मंद है जब भी आपको चोट लगती है तो आपको सलाह दी जाती है कि आप हल्दी वाला दूद पीजिए हल्दी और दूद के मिस्रण से कई प्रकार के रोगों से निजात पाई जा सकती है आपने अधिकतर फिल्मों में देखा होगा कि साधी की फर्ष्ट नाइट में पतनी अपने पती को हल्दी वाला दूद देती है और ऐसा कई फिल्मों के सीन में दिखाया गया है हल्दी वाला दूद दिखाने के पीछे ऐसे कई कारण है हल्दी वाले दूद से कई हल्दी पेनिफिट्स मिलते हैं तो आईए जान लेते हैं इससे होने वाले पेनिफिट्स के बारे में गौर से देखिए हमारा ये वीडियो हल्दी वाला दूद मोटापा भी कम करता है हल्दी वाले दूद को पीने से सरीर में जमी अतरिक्त चर्बी घटती है इसमें मौझूद केलसियम और मिनरल और अन्य पोसकत तथ्व वजन घटाने में भी मददगार होते हैं हड्डियों के लिए तो जैसे अम्रित है हल्दी वाला दूद दूद में केलसियम और हल्दी में anti-oxident की मौझूद की कारण हल्दी वाला दूद पीने से हड्डियां मुझबूथ होती है और साथ ही सरीर की रोख परति रोदक चमता भी बढ़ती है हलदी वाले दूद को पीने से हड़ियों में होने वाला नुकसान और आश्टियोपोरिसिस की समस्या में कमी आती है आयरुवेदिक परंपरा में हलदी वाले दूद को एक बेहतरीन रक्त सुद्ध करने वाला माना जाता है ये रक्त को पतला कर रक्त वहिकाओं की गंदगी को साफ करता है और सरीर में रक्त परिसंचरण को मजबूत बनाता है पाचन सम्मंदी समस्याओं में लाहुकारी होता है हल्दी वाला दूद हल्दी वाला दूद एक सक्तिसाली एंटी सेप्टिक होता है या आतों को स्वस्त बनाने के साथ पेय के अलसर और कॉलाइटिस के उपचार में भी मदद करता है इसके सेवन से पाचन भेहतर होता है और अलसर डाइरिया और अपच की समस्या नहीं होती है हल्दी वाले दूद के सेवन से गठिया का निदान होता है साथ ही इसका रियो में टाइड गठिया के कारण होने वाले सुजन के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है यह जोडों और मानसपेसियों को लचीला बनाता है जिससे दर्द कम हो जाता है गहरी नीद में सहायक है हल्दी वाला दूद, हल्दी सरीर में ट्रीप्टो फन नामक अमीनो अमलको बनाता है, जो सांती पुर्वक और गहरी नीद में सहायक होता है, इसलिए अगर आप रात में ठीक से सो नहीं पा रहे हैं या आपको बेचेनी हो रही है, तो सोने से आदा गंटा पहले हल्दी वाला दूद पीएं इससे आपको गहरी नीद आएगी और नीद ना आने की समस्या दूर हो जाएगी तो ये थे कुछ हल्दी वाले दूद पीने के फाइदे हमारे दौरा बताएगे उपाय समधान या जानकारी बड़े बड़े वैद्यों एम आयरवेदाचारियों की लिखी गई रचनाओं से लिए गए हैं आप इन्हें पूरे विश्वास के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो उमीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या किसी परिसानी का हल ढूँड रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यबाद नमस्कार